यहाँ पे हम बात करने वाले किसकी, DPI की। और DPI क्या होती है? DPI का मतलब Dots Per Inch होता है, यानी कि एक इंच का जो स्क्वायर एरिया होता है उसमें Dots की संख्या कितनी है। अगर Dots की संख्या कम है तो पिक्चर क्वालिटी अच्छी नहीं रहेगी। अगर Dots की संख्या धीरे धीरे बढ़ते जाती, देखिए आप पिक्चर क्वालिटी कितनी साफ़ हो गई है। ठीक है, यहाँ आप देखोगे दस D P I, दस D P I dot per inch है, तो आप देखोगे पिक्चर क्वालिटी कितनी है, थोड़ा सा आपको फटी फटी दिख रही है। फिर अगर बहत्तर DPI करते थोड़ा ठीक, और तीन सौ DPI में देखिए यहाँ पे बिल्कुल झक्कास हो गई है। आगे बात करोगे यहाँ पे बहत्तर DPI, तो बहत्तर DPI में इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलेगी और तीन सौ DPI में कुछ इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिलेगी। एक इंच के स्क्वायर एरिया में कितने पिक्सल है उसको बोला जाता है DPI। तो डिजिटल प्रिंट एक प्रकार का मापदंड है, एक स्टैंडर्ड है हम बोल सकते हैं DPI, जो कि डिजिटल प्रिंटिंग और डिस्प्ले में पिक्सल के घनत्व यानी डेंसिटी को यहाँ पर दर्शाता है, कितना घना है जो आपका पिक्सल है वो उसको दर्शाता है। प्रिंटिंग और स्क्रीन रेजोल्यूशन के संदर्भ में भी इसका उपयोग किया जाता है DPI का। हम बात करें यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो प्रिंटिंग में DPI की बात करें तो प्रिंट गुणवत्ता की बात कर लेते हैं, प्रिंट की क्वालिटी। तो जितना कम DPI रहेगा उतनी ही क्वालिटी ख़राब रहेगी, परंतु DPI बढ़ा देते हैं, जैसे मान लो तीन सौ कर देते हैं या फिर छः सौ कर देते हैं, तो प्रिंट की क्वालिटी बढ़ जाएगी, स्पष्ट दिखेगी। इसके अलावा सामान्य स्टैंडर्ड, मतलब एक प्रकार से एक स्टैंडर्ड हम देखें नॉर्मल, तो तीन सौ DPI यहाँ पे होता है स्टैंडर्ड, जिसका हम उपयोग करते हैं प्रिंटिंग में। ज़्यादातर हम जो है तीन सौ करते हैं, पर छः सौ अगर करें तो और अधिक स्पेस जो है क्वालिटी आपकी बढ़ जाएगी, परंतु क्वालिटी बढ़ जाएगी पर साइज़ भी बढ़ जाएगा, तो ज़्यादातर यूज़ करते हैं तीन सौ। डिस्प्ले में DPI की बात करें तो स्क्रीन रेजोल्यूशन की अगर बात करें तो स्क्रीन रेजोल्यूशन में DPI कम यानी कि एचडी है चार सौ अस्सी, फिर बढ़ते जाएगा देखिए फोर के तक, तो क्वालिटी यहाँ पे बढ़ते जाएगी, पिक्चर क्वालिटी हो या फिर वीडियो कुछ भी हो, तो आपकी स्क्रीन जो है और स्पष्ट दिखेगी। डिवाइस में आप देखोगे तो स्मार्टफोन, टैबलेट है, लैपटॉप है, इसमें और अधिक स्पष्ट हमको दिखाई देता है, क्योंकि इनकी रेजोल्यूशन बहुत अधिक जो होती है स्पष्ट होती है। जैसे आप मैकबुक देखोगे तो उसको रेटिना डिस्प्ले मिल जाता है, फोर के डिस्प्ले मिल जाता है, तो उसकी डिवाइस जो है काफ़ी जो है स्पष्ट होगी। इसके अलावा ग्राफिक्स और डिज़ाइन की बात करें तो इमेज रेजोल्यूशन की बात करें तो वेब यानी कि इंटरनेट में बनाना है तो बहत्तर, और प्रिंट के लिए या फिर आप जो है कहीं आ, और चीज़ों के लिए क्या बना रहे हो इमेज, तो उसके लिए आप उसकी ज़रूरत के हिसाब से रेजोल्यूशन रख सकते हैं, जैसे तीन सौ है या जैसा भी। रेंडरिंग मतलब व्यवस्थित करना वीडियो, टेक्स्ट या जो भी आपने इमेज बनाया है उसके लिए, तो यहाँ पे भी आपको जो है रेंडरिंग के समय इमेज रेजोल्यूशन काफ़ी प्रभावित करता है। जैसे यहाँ देखो ज़्यादा रेजोल्यूशन यहाँ पे है, यहाँ पे कम रेजोल्यूशन है, यहाँ इमेज रेंडरिंग की बात कर सकते हैं हम। यूज़र एक्सपीरियंस की बात करें यानी रीडेबिलिटी और विजुअल्स, अगर यूज़र को ज़्यादा अच्छी इमेज देखेगी, स्पष्ट दिखेगी, तो उसका जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा रहेगा, परंतु फटी फटी इमेज देखेगी तो वो उसका दिमाग ख़राब होगा।
कुल मिलाकर अगर बात करें तो DPI एक महत्वपूर्ण क्या है, एक मापदंड है, मानक है जो प्रिंट और डिस्प्ले की क्वालिटी को प्रभावित करता है। अगर हाई DPI होगी इसका मतलब है कि जो है बेहतर स्पष्ट आपको दिखेगा विवरण, गुणवत्ता, चाहे वह प्रिंटिंग हो चाहे डिस्प्ले हो, डिजिटल डिस्प्ले। तो इस प्रकार से हमने DPI के बारे में यहाँ बेसिक चीज़ें जाने। आई होप आपको समझ में आ गया होगा।